दोस्तों, केवल भारत ही नहीं, बलकि दुनिया भर में ऐसे कई देश हैं, जहां पर पुरानी कहानी, किस्सो, दंत कथाओं और मिथकों में अजीब तरह के जीवों के अस्तित्व का वर्णन मिलता है। इन ही में से एक किरदार है, जलपरी। जलपरी या वास्तव में होती है या नहीं, इस बात की पुष्टी तो आज तक नहीं हुई, लेकिन हां, ऐसे कई सबूत हमारे सामने आए हैं, जिन्होंने जलपरियों के कभी ना कभी अस्तित्व में होने की बात पर सबका ध्यान आकर किया है, यूं तो हमने कहानी किस्सों में कार्टून मुवीज में अकसर जलपरियों को सुना और देखा है, लेकिन आज हम आपको इन जलपरियों से जुढ़ी कुछ घटनाओं के बारे में भी बताएंगे, यही वजह थी कि मचुआरे हमेशा ही इन जलपरियों के शिकार क की तलाश में रहते थे, पर यह जलपरियों अपनी मधुर आवाज के संगीत से उन्हें पानी में खीच लेती थी, आईए, अब जानते हैं उन घटनाओं के बारे में जो जलपरियों के अस्तित्व को बया करती है, जलपरियों को लेकर वैज्यानिकों की राय ली जाए, त जब इनसान अपना विकास कर रहा था, तो शायद उसने पानी में रहने के लिए अपने अंगों को भी विकसित कर लिया हो, क्योंकि विकास के द्वार में इनसान में कई बदलाव देखे गए, इसी तरह सन 2012 में अनिमल प्लैनेट नाम के एक चैनल पर दिखाई गई डॉक् के मन में जल परियों को लेकर कुछ सवाल, इस डॉक्यूमेंटरी का नाम था, मर्मेड, जी, बॉडी फाउंट, जिसके अनुसार कुछ लोग पानी की गहराई में रहने वाले जीवों का पता लगा रहे थे, तब उन्हें एक ऐसा जीव भी दिखा, जिसका आधार शरीर इ कालपनिक वीडियो था, सच नहीं, क्योंकि अब तक जल परियों के पाए जाने की कोई पुष्टी नहीं हुई थी, जल परी मिलने के किस्से एक या दो नहीं है, एक किस्सा आप लोगों ने भारत के गुजरात का भी सुना होगा, जहां एक मृत जल परी के शव मिलने की ब परियों के होने और ना होने, दोनों प्रकार की संभावनाएं जताती है, मगर हाल फिल हाल में तो सच यहीं है, कि जल परियों के होने की कोई पुष्टी नहीं हुई है, इस पर खोजें लगातार जारी है, लेकिन अब तक जल परियों को लोक कथाओं से बाहर वास्तविक जीवन में नहीं लाया जा सका है, तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताएं, पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपने दोस्त जहुर क्रियेटर को दीजिए, इजाज़त और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लेटिस्ट वीडियो के लिए बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें